हाय एवरीवन, आप सब कैसे हैं? I hope you all are fine. मैं हूं Anjali और vloggeranjali channel में आपका स्वागत है बहुत बहुत। तो बस आज मैं क्या बना रही हूँ, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दिल्ली की स्पेशल आलू चाट और इसकी रेसिपी बहुत ही आसान होता है। आलू ले लिए मैंने यहाँ पे चार और उन्हें एक दिन पहले उबाल के फ्रिज के अंदर रख दिया, ठीक है। थोड़े से एक बिल्कुल हल्के से कच्चे ही होने चाहिए आलू, मतलब कि बिल्कुल घुले ना, ऐसे होने चाहिए उबले हुए। दो तीन सी, दो सीटी लगा के आप निकाल के उसे फ्रिज में रख दो ठंडा करके, ठीक है। अगले दिन आप उसे इस तरीके से छील के कट कर लीजिए पीसेस में, इस तरीके से। जितने बड़े पीसेस आपको चाहिए, वैसे जितना छोटा पीस कटा हुआ होगा ना बाइट साइज़ का, उतना ही क्रिस्पी ज़्यादा हो जाएगा ये, ठीक है। तो बस इस तरीके से मैंने सारे पीसेस को कट कर लिया। और ये बहुत ही स्पेशल चाट है जो कि दिल्ली में ज़्यादातर मिलती है चाट के ठेलों पे। तो यहाँ पे इसे आलू चाट बोला जाता है। इसमें हम चटनी वगैरह डालते हैं, हरी चटनी, मसाले होते हैं, हरा धनिया होता है, बहुत ही यमी लगती है और बहुत अच्छा सर्दियों का गर्मियों का कभी भी आप इसे खा सकते हो, अच्छा स्नैक है। तो देखिए इस तरीके से मैंने सारे पीसेस कट कर लिए। अब यहाँ पे एक तवे पे एक बड़ी चम्मच जो है देसी घी डाल देंगे। देसी घी को थोड़ा सा अभी मीडियम फ्लेम कर रखी है मैंने यहाँ पे। तो बस इसी में हमने क्या करना है, थोड़ा सा इसे मेल्ट करना है और सारे पीसेस जितने भी हमारे आलू के हैं वो सारे हम इसके ऊपर डाल देंगे। अब हम बस कुछ नहीं करना है, इनको जो है अलट के पलट के जो है इनको सेकना है लो मीडियम फ्लेम पे। मीडियम फ्लेम कर लीजिए, बिल्कुल लो भी मत करना। और बस मीडियम फ्लेम पे हमें क्या करना है, इसे टाइम देते हुए थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट लग जाएँगे हमें। और इसको छोड़ना भी नहीं है क्योंकि हमें आलू की हर साइड को क्रिस्पी करना है, हर साइड को। तो इस तरीके से पहले तो ऐसे ही छोड़ देंगे हम इसे और उसके बाद फिर जो एक दो तीन मिनट बाद देखते रहेंगे, इसको मॉनिटर करते रहेंगे और बस हर साइड पलटते रहेंगे। तो इसमें कुछ ख़ास वो नहीं है, देखिए कुछ हल्का सा हो गया है ना, कलर चेंज हो गया है। अब हमें इसे और गोल्डन कलर तक लाना है, इस तरीके से सेकना है कि बस इसे गोल्डन कलर तक हमें लाया, लाना है। तो देखिए इस तरीके से हम पलटते रहेंगे और सेकते रहेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और कमेंट करके बताइएगा कि आपने आलू बनाए तो कैसे बने। और एक बात ध्यान रखना कि इन आलू, ये आलू बहुत ज़्यादा मैशी नहीं होने चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा ओवर बॉयल नहीं होने चाहिए, ठीक है। हल्का सा अगर कच्चा रहेगा ना आलू तो बहुत अच्छे बनेंगे, ये बहुत क्रिस्पी बनेंगे, ऊपर की लेयर बहुत क्रिस्पी बनेगी। तो बस इसी तरीके से पलटते पलटते मुझे दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं देखिए। और ये सारी तरफ से मैंने इसे पलट दिया है छोटे पलटे से इससे, और सब तरफ से ये गोल्डन कलर का हो गया है। तो लीजिए ये हो गया है आलू तैयार। आप कोई भी आप धनिया की चटनी बना लीजिए, धनिया की चटनी जिसके अंदर धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, नमक, जीरा और आपका एक लेमन, नींबू वगैरह डाल के बढ़िया सी चटपटी सी एक अच्छी सी चटनी बना लीजिए और उसके साथ आप इसे सर्व कर सकते हो। तो देखिए कुछ इस तरीके का आलू जो हमारा सिक गया है। मैंने इस चैनल पे बहुत सारी वीडियो और भी डाल रखी हैं तो उन्हें भी जाकर देखिएगा, जो कि बहुत बढ़िया है। हाँ एक बात और कहनी थी कि यहाँ पर अगर आप इस आलू को व्रत में बना रहे हो, आप इसे नवरात्रि के व्रत में भी खा सकते हो, किसी भी फास्ट में खा सकते हो। तो इसी तरीके से आप इसे देसी घी में सेक लीजिए और उसके बाद आप इसमें सेंधा नमक डाल लीजिए, जीरा डाल दीजिए भुना हुआ, ठीक है। और जो भी आप व्रत में मसाले खाते हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हो। चटनी भी आप व्रत में खा लेते हो तो वो ऐड कर सकते हो, ठीक है। और इसे आप बहुत ही बढ़िया नवरात्रि के व्रत में भी एक स्नैक की तरह फलारी आप इसे इंजॉय कर सकते हो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। एक बार इसे ना इस तरीके से हाफ टर्न करके रख लीजिए और जब आपको सर्व करना हो तो दोबारा से तवे पे ज़रा सा घी डाल के दोबारा से इसे एक बार और गर्म कर लेना, अच्छे से सेक लेना और उसके बाद बस सर्व कर देना। तो यहाँ मैं बना रही हूँ मसाला जो इसके ऊपर हम डालेंगे। तो मैंने डाला है इसमें जीरा, हींग, अगर व्रत में बना रहे हो तो हींग मत डालना। और यहाँ डाल रही हूँ मैं कोरिएंडर पाउडर, धनिया का पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट। सॉल्ट मैं रेगुलर डाल रही हूँ, रेगुलर सॉल्ट, लेकिन अगर आप व्रत में बना रहे हैं तो आप सेंधा नमक डालना है यहाँ पे, ठीक है। और अगर आप नॉर्मल बना रहे हो तो आप इसमें थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हो। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हींग। जीरे को और इन सब मसालों को हल्का हल्का सा हम यहाँ पे भून लेंगे। मैंने गैस यहाँ पे बंद कर दिया है इस समय। और यहाँ डाला है मैंने अमचूर पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च और ज़रा सा नमक, ठीक है। ये सब डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे, सब बढ़िया से मसाला भुन जाएगा। और अब हम इसे थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे। तो ये इस तरीके से जो है मैंने ये अदरक कूटने वाले में इसको थोड़ा सा कूट लिया है इस तरीके से। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है हमें, जस्ट इसे थोड़ा सा दरदरा सा ही रखना है, जिससे कि मुँह में आएगा तो बहुत अच्छा लगेगा जीरे का फ्ले, फ्लेवर। तो बस ये हो गए हैं आलू। और यहाँ मैंने सारा मसाला नहीं डाला है इसमें, थोड़ा सा डाला है बिल्कुल जितनी ज़रूरत हो। और बाकी इसे बस टॉस कर दीजिए, बढ़िया करके मिक्स कर दीजिए अच्छे से। और उसके बाद हम इसे सर्व कर देंगे। तो कुछ को, किसी किसी को चटनी वाले आलू पसंद होते हैं, किसी को नहीं होते हैं, तो आप चटनी साइड में रख सकते हो अलग से कटोरी में। और इसको इस तरीके से आलू को आप जो है सर्व कर सकते हो गर्मा गर्म। ऊपर लगा लीजिए धनिया पत्ती या धनिया थोड़ा सा डाल दीजिए ऊपर से काट के। बहुत ही यमी टेस्टी स्नैक है, व्रत में बनाइए, ज़रूर खाइए, बहुत बढ़िया यमी है और बहुत अच्छी रेसिपी है, तो ज़रूर बनाइएगा घर पे। इसे वैसे डीप फ्राई भी कर सकते थे, लेकिन इसको थोड़ा हेल्दी रखने के लिए हमने तवे पे ही बनाया है, क्योंकि दिल्ली में जो चाट वाले बनाते हैं वो तवे पे ही इस तरीके से इसे फ्राई करते हुए देखे जाते हैं, तो वो इसी तरीके से बढ़िया क्रिस्पी आ जाता है, वो डबल फ्राई करते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।